नमस्कार, उजालर सिग्निस के डॉक्टर्स के साथ इस खास बाचीत में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ रचना, आज हम जिस खास मुद्धे पर बाचीत करने वाले हैं, आपके स्वास्ते से जुड़ा हुआ वो विशे है, पेट डर, जी हाँ, पेट में होन वाले तमाम बिमारियां जिसमें बहुत सारे लोग जूच रहे हैं और बारिश का मौसम है, इस दौरान बिमारिया और जादा बढ़ जाती हैं, इसी खास विशे पर बाचीत करने के लिए, हमारे साथ हैं, डॉक्टर अंकुज है, साथ ही हैं, डॉक्टर राइस खान और सोनी पर उजाला सिग्निस के यूनेट हैं, और यह तमाम डॉक्टर्स जो हैं, गैस्ट्रो इंट्रोजिस्ट हैं, इन से हम जानेंगे कि पेट की वो कौन सी बिमारिया है, जो इस दौरान इस मौसम में बहुत जादा सताती है, और अगर किसी को पेट में दर्भ होता है, त कौन कौन सी बिमारिया लेकर आपके लोग जादा तराते हैं, इस मौसम में बहुत जादा कॉमनली गैस्ट्रो इंटिस्टैनल या पेट से लिटिट इंफेक्शन सामने आते हैं, जैसे कि लूज मोशन होना, या पेट में दर्भ होना, या वॉमिटिंग होना, तो ये सीध अपर सब्सक्राशान, जैसे कि अचले होना, इस इनका सीधी होना, या या उल्टी के सेंसेशन होना, या लोज मोशन होना, या या कई बार मोशन पास करना, तो यह सारी दिक्कते ज़्याता तर सामने आती हैं। तो इसके लिए अगर हम बात करें, अपने बचाव के लिए हमें बाहर का खाना बाहर का पाली इस सीजन में खासकर रवाइट करना है। जीतना भी हो सके वेल-cooked food तो अच्छी तरीके से खाना जो प्रॉपर्ली बनाया गया है प्रॉपर्ली टॉप्ट फूट होना चाहिए क्युकि गुक्ट फूड में infection होने के chances कम होते हैं य हम बाहर होग लिए काया लिव वी थक ठाजन कर लिए इसलिड कोई खाना सब्सक्राणा करो कि युए कि यूषी रचीक जैसे कि अंभा बाहर जा ड्रै को Settings कोई भी क्रें शीकिला में लिए के चांसे जादा हैं। डॉक्टर राइस खांदी हमारे साथ है। उससे भी चानेगे पेट से संबढने देन रोकों के बारे में लेके उससे पहले मैं आना चाहती हूँ सुरेश काराजी के पास। सुरेशी आप उजाला सिग्नस के यूनिट हैं सोन पते हैं। और जो उजाला सिग्नस है उसका कैमपेंग है कि जो सुविधाएं स्वास्ते को लेकर बड़े शेरों में मेट्रो सिटीज में मिलती हैं वो छोटे शेरे वाद शेहर में रहने वाला को भी मिलें। तो मैं आपसे जाना चाहती हूं कि आपकी यूनिट में वो कौन-कौन-सी सुविधाएं उबलग हैं जो किसी बड़े शेहर के किसी बड़े से हॉस्किटल में लोगों को मिलती है। बिल्कु सही जो उजाला सिग्नस का हमारा जो मिशन भी है बिल्डिंग ट्रस्ट बाइ सेविंग एड केरिंग फोर लाइवज विद डिगनिटी अफॉर्डिविलिटी इन क्वालिटी यह हमारे उजाला सिग्नस का जो मिशन है। उसके तहत जो टायर टू टायर थ्री सिटीज में जो सर्विसेज हमें प्रोवाइड नहीं होती थी। जिसके लिए हमें मेट्रो सिटीज में भागना पड़ता है। सिर्फ में उजाला सीनिस रूपकी की चेन है जो इतने अच्छे स्तरपे कर पा रहे हैं इसके इलावा हम और भी फैसिलिटीस के साथ हमने स्टार्ट किया है जिसमें इंटेंसिव के लिए हमें मॉस्टली किया है कि मेट्रो सिटीस में भागना पड़ता था जिसमें अभी माल स्टार्ट किया है जिसमें जो भी हमारे डिस्चार्ज पेशंट्स हैं उनके लिए हम वेल्लेस सेंटर हमने बनाया है कि ताकि जो श्रेस फी लाइफ वो जीते हैं उसको दूर कर सके जिसमें में वेल्नेस सेंटर में भी जो तो हमारे चेर मैंने उनका भी एक वेजन था और मिशन बनाया था कि सभी को अच्छे से घर जा रहे है तो हैपी मूड में सब घर जाए तो उसके लिए प्रानायाम स्राड किया गायतरी मंत्र योगा कराते हैं इन चीजों के साथ हम एक अलग ही जो ट्रस्ट है वो बिल्ड कर रहे हैं पेशेंट्स में बिल्कुल मिला कि बहुत ही शांदार काम कर रहा है उजाला सिगनस खासतोर पर वहां के लोग जिन तक वो तमाम मेडिकल सुविधाएं मुहया नहीं थी पहुंच नहीं थी जो बड़े शेर में उपलब हैं और बहुत ही कीमती बहुत ही जादा उनके प्राइस होते हैं लेकिन उजाला सिगनस जो ऐसे शहर हैं जहां पर बड़ी सुविधाएं स्वासी के उपलब नहीं है उन्हें वो तमाम सुविधा मुहया कर आ रहा है रहा है रख प्राइस में अब आपके पास आती है आप तो भले भाती अभी के अभी के अखाला केस आया हो कि कुरोना किसी शक्स को हुआ हो उसके बार उसको पेड़ से संबंधे परेशानिया बढ़ गए क्या इन दोहों के बीच आपस में कोई संबंध है देखे अगर हम कोविड देखे कोविड एक वाइरल इलनेस है और वाइरल इलनेस जितनी भी होती है यूजली कोविड का प्रेडामिनेटली तो रेस्परेटिव सिस्टम पे इन वाइरल में लेकिन चुंकि यह वाइरल इलनेस है तो मॉल्टिस सेंव इन वालमेंट है ही इसमें यूजली पेशेंट्स जो होते कोविड के वन आउट आउट आफ फोर पेशेंट कैन स्पेसिफिकली प् कोविड की जो गैस्रो इंटस्टीनल सिस्टम से रिलेटेड है वामिटिंग लूज मोशन खाली और उसमें चस्ट इनवालमेंट रेस्परेटरी इनवालमेंट कुछ नहीं होगी यह हर चार में से एक पेशेंट हमारे पास आता है यह सिम्टम्स लेकिए और जिनको हमने ड इनवालमेंट होता है वही वामिटिंग नौश्या उल्ठी कम फीलिंग आनी यह लूज मोशन होना यह तो क्लैसिकल है इसमें अब ऐसे कोविड पेशन्ट जो रिकावर होते हैं वह हमारे पास पिर आते हैं उनकी जो में इशू रहती है वह यह रहती है कि उनकी जो पील होता है तो यह शिंटमेंज आते हमारे पास और अधर दैन दिस जो है कोविड एक वायरल इलने से से पें लिवर की इनवाल्मेंट हो सकती है लिवर एजाइम सुटे है वह एसे पी पेशन्ट आये हमारे पास जिणको ट्रांसयमनाइट सुई थी लिए अध बढ़ गह बहुत सारे लोग हैं, तो लोगों को समझ नहीं आता कि वज़ा क्या है, क्या एसे डीटी की वज़े से दुख रहा है, या कुछ खा लिया उट्टा सिखा इस वज़े से दुख रहा है, और लोग खरी लू ट्रीटमेंट लेगे लगते हैं, तो मैं चाहूंगी आप थोड़ का डिफ्रेंशिये ट करें कि किस तरह कि पार्मक से संभ जी ब्रह्शान चाहिकरें कि कॉनउन सी परिशानिया ओप घर्डे बार्टल करता है, तो पिर अपर अपर अब्रुद गवर को वज़ेमारिय को खरी है, तो पेटर लेटेड यह जो हमारे पास पैट की समबंदित कोई प्रोब्लेम लेके आता है तो पहले het पीषिंट की ही स्ट्री और उसका एक्जामेशन करते हैं और उसके बाद हम पेशेंट को बताते आए कि यह पाँ दृद कहाँ पर इसके जो औरिजन है तो उसके बाद हम उसको इंवेस्टिगेट करते हैं तो यूजुली जो पेशेंट होते हैं वो गैस समझ के इसको लोगल केमिस्ट के पास चले जाते हैं और दकाउंटर कोई दवाई लेते हैं जैसे कोई पेशेंट परजाल कोई भी एंटेसी ले लेता है तो उस टाइम पेशेंट को लग सकता है कुछ टाइम के लिए कि मैं ठीक हो रहा हूं बट कुछ टाइम दवाई छोडने के बाद या दवाई खाते होए भी पेशेंट को लग सकता है कि मैं ठीक नहीं हो रहा हूं तो उस ताइम पर फिर पेशेंट को तुरंत एक गेस्ट्रेंट्रोजिस्ट को या जनरल फिजिशन को जो भी आज सपासे में अवेलेबल है वहां दिखाना चाहिए और प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट करना चाहिए तो युट्रा उन्कुर जिस तरह का मौसम चल रहे हैं और जिस तरह की परिस्टिया चल रहे हैं हमारे देजुनें और जिस तरह का मौसम है और को निफेक्शन की संभवना एक पर फिर से उसकी तूसरी लहरानी की संभवना तमाम अभीशिषय के जता जुके हैं तो लोगो को अपना किस तरह खयार रखना चाहिए कि उनका डैजेशिन सिस्टम अच्छा बना रहे है और उनका मेटालोलिजम अच्छा बना रहे है जैसा कि आपने बताया थोड़ा सा इंफेक्शन का समय है थोड़ा सा कोविट का डर है तो सबसे जरूरी चीज हम लोगो को अभी जो हम कोविट के प्रिकॉशिंस फॉलो कर रहे हैं अभी भी सबको मास लगवाना है और अज़ पार इस पॉसिबल जितना जादा हो सके सबको लगाना है और जल्दी से जल्दी अगर सब लोग वैक्सिने डूंगे तो कोविट का खतले को थोड़ा काफी हम तक टाल सकते हैं दूसरा अपने स्वास्त के लिए अपने पेट के लिए जैसा की दोक्र सुनिल ने में बोला कि अगर कोई भी पेट से रिलेटेट प्रॉब चय कोफी ओने बोला के गाल 121 ऐसकी रूसिजा को सितनी और कोई जिससे कि अगर से और होंब दूसरा जिसे की अगर ख rattling जो हैसं कि वहां उसको अगर सके है और जितना ऊसका के र कर दो को जुदे करी अलगिया को देहाश डर्याव कि लाख दुद है कर दो ल्हें जादा स्ट्रेस्ट पर अपड़ने कर दो जा से इसरे तुदो अपोड रहाश लागा करेश अवाट कर के साहिए अपने ऑपने जो नॉमल इंट जो को विट से पहले था, उसको पॉलो करे एक बहुत ही कॉमन सवाल लोगों का होता होगा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिने कॉंस्टिपीशिन की प्रॉब्लम है उन्हें खाना डाजस नहीं होता वो सुबह खाते हैं तो शाम तक भूग नहीं लगती ब्लोटेड वैली की शिकायत रहती है अगर इस तरह की परिशानिय रहती हैं तो इसे कैसे दूब किया जाएं देखिए यह जो सिचुवेशन है खाना खाने के बाद बलोटिंग होना पेट टाइट रहना और अरली सटाइटी जिसको कहते है थोड़ा सा खा लिया वसब मन तो है खाने का लेकिन पेट वे जा नहीं रहा है यह सिम्टम कंप्ल यह है कि हमारा स्टॉमक जो है नॉर्मली जब हम फूड खाते है इसमें अकॉमोडेशन होती है एक फंडस जो स्टॉमक का उपर वाला हिस्सा होता है जब हम खाना खाते है यह एंटिस्पेट करता है कि फूड आने वाला है तो यह रिलैक्स होता है तो यह रिलैक्स होता है है बलोटिंग होती है तो यूजवली यह स्टुएशन जो होती है इनएड़केट फंडल रिलैक्जेशन स्टॉमक का जो पुला रिलैक्स ना होना उसमें और एक रीजन हो सकता है आपका इंट्राइब्डॉमनल प्रेशर ज्यादा है आपका जो अब्डॉमन की जो गर्थ है बिल्ली की फैड जो है वो ज्यादा है वो आपके स्टॉमक को फूल एक्सपैंड नहीं होने देती है दो चीज़े थर्ड चीज जो इंपोर्टन्ट है वो एच्पाइलरी इंफेक्शन है एच्पाइलरी एक बैक्टीरिया होता है जो नॉर्मली हमारे स्टॉमक में रहता ह है एराउंड यह हर दस में से आठ लोगों को साउथ एशिया में होता ही है तो ऐसे पेशेंट्स जो हमारे पास डिस्पेप्सिया की शिकायत लीके आते हैं यूजवेली हम उनको फोर टो सिक्स या सिक्स टो एट वीक सम उनको मेडिसन देते हैं बट अगर वो पहले से ही हम लेने के बाद भी परसिस्टंट है यूजवेली हम उनको यह तो एच्पाइलेरी के लिए वैलिवेशन करते हैं उसमें हम एक एंडॉस्कोपी करते हैं एंडॉस्कोपी से सैंपल लेते हैं नमबर नमबर टू यह हम उनका जो है एक ब्रेक्ट टेस्ट होता है उमूनिया ब पुलनेस होती है बलॉटिंग होती है तो यूजवेली हम उनको एच्पाइलेरी का टेस्ट एंट्रीट स्ट्रेटी बोलते हैं इसको उनका टेस्ट करते हैं अगर पॉजटिव आता है तो उनको ट्रीटमेंट देते हैं तो यूजवेली एराउंड 85-90% केसे में वह तो जा गाल ब्लैडर अगर आप रिमू करेंगे तो इससे इंप्रुमेंट होगी बट सबसे हैं इंपोर्टन चीज़ है कि बलॉटिंग जो होती है मैंने देखा है जो पेशन्ट ज्यादा शुगर और कार्बस कंजूम करते हैं ज्यादा आप जितना मीठा खाओगे मीठा क्या है मीठे से यह पर्मेंट होके गैस बनती है तो फुलनेस होती है बलॉटिंग होती है तो इनको यूजवली यह मेडिसन लेते रहते हैं तो अगर इनको लग रहा है कि चार फोर तो सीक्स वीक्स मेडिसन के बाद आपको इंप्रुमेंट नहीं आ रही है यह आपके सिम्टम्स लांग टर्म सिम्टम्स है काफी महिने से चल रहा है तो एक गैस्ट्रेंटरॉल जिसके पास आप आई है वो आपकी असेस्मेंट कर लेंगा वो यह देख लेगा गालवर्ड स्टों तो नहीं है एच्पाइलेरी इंफेक्शन तो नहीं है दीसरी चीज़ आपके फूड अब ज्यादा तो नहीं है और फूर्थ इंपर्टन तिंगी इस कि आप स्ट्रस तो नहीं ले रहा है तो यह चारू चीज़े जो है यह वह आपको गाइड कर लेगा तो यह लाइफलांग सिम्टम्स नहीं है इस यह कंसल टेट्रॉल जिसके अच्थी ने जिए तो यह कमन म पेशन्ट जो है यह ऐसी सिम्टम्स इनके क्लियर हो जाएंगे डॉक्टर सुनीर में बहुत महतुपून सवाल लेकर आपके पास आ रहे हूं इंडिया में ज्यादा तर लोग इसे जूज रहे हैं कॉंस्टिपेशन अगर उनके उठने का वक्त बदल गया तो उनको कॉंस्ट जाती है ऐसे भी बहुत सारे लोग है जेले मुशन तो क्लियर होते पर हमें कॉंस्टिपेशन की शिकायत होती है इसके पीछे की वज़ा क्या है यह अपने बहुत ही अच्छा कॉशन पूछा है कॉंस्टिपेशन ओपिडी की बहुत ही एक जो ओपिडी में हमारे पास कुछ होता है कि परसीव कॉंस्टिपेशन और परसीव कॉंस्टिपेशन पेशन को लगता है कि मेरा मोशन पेर नहीं हो रहा है इसे में मुस्टिपेशन को लगता है कि मेरा मोशन अभी फूल नहीं हुआ है इस वुए इसे में मुस्टिपेशन को लगता है कि मेरा मोशन अ कर दें वो नॉर्मल हो सकते हैं तो इसके बिशे में इंडिया में काफी सारी स्टेडी भी हुई है और वो देखा गया कि परसीड चॉपेशन ज्यादा होता है तो उसमें जैसे दिमाग के रिलेटिड कोई बीमारियां हो गई स्ट्रेस हो गया तो उन पेशेंट पार्किनसन डिजीज हो गया उन पेशेंट में भी खॉनसों होता है जो उस में हम्ट जाधह टाइम लग रहा है तो उसे इड़ा एज बादा ग्याव था एजाना जा रहा है तो इसको बोलेंगे के दिख लूर्म जो कि पेशेंट जब हमारे पास आता है तो पहले हमारा काम है हिस्ट्री प्रॉपर लेनी चाहिए पेशेंट कि जब हम हिस्ट्री रेते हैं तो मोस्ट्री डिग्नोजिस चाहिए फंक्ष्णल है और वहां से बता सकते हैं और रिलेटेट तो इस युजुली पेशेंट दस नाट नीड एनी वैलवेशन पेशेंट को हम डाइट डाइट करनी है उसको प्रॉपर स्लीप प्रॉपर अग्रसाइज लॉट फाइबर सिंड अगर कोई पेशेंट इस सबसे भी ठीक नहीं हो रहा तो देन ही निड्स रेलवेशन उसकी हम कोलनोस्कोपी या सिर्वार्योस्कोपी या फिर बाकी टेस्ट करते हैं जिससे पता लगता है कि एक्चुली इस पेशेंट को प्रॉब्लम किया है और दूसरी बात इस पेशेंट के साथ खून भी आता है स्टूल के साथ या किसी पेशेंट को पहले से तो कॉंस्टिपेटेट नहीं था मगर रिसेंट ऑन सी कॉंस्टिपेशन हुआ अभी कुछ ताइम या फिर अल्डरली पेशेंट होई 50-60 से उपर उन पेशेंट में हम थोड़ा जल्दी इंवेस्टिगेट करते हैं बाकि यंग पेशेंट्स जो आते हमारे पास जिनमें कोई अलाम सिम्टम नहीं होते हम उनको इजुली विदाउट इंवेस्टिगेशन भी ट्रीट करते हो और मोस्ट आप देम गेट ट्रीट नहीं होते उनको फिर आगे इंवेस्टिगे निकल करके आता है तो असली चीजों से रिलेटेद गाएट से रिलेटेड है हमारी कोई मोर्मिलिटी जैसे डियाविटी इस हैपर टेंश्य नहीं हैं हमारी लिफस्टाइल में अलकोल श्मोकिंग से रिलेटेड है और बहुत जादा इंटेस्ताइन में कि आ किसी बताना मुश्किल है. लॉ यॉ उल्मस्ट की पर हुम्हा लॉटिज सहते हैं, लॉपलशें लॉटॉटॉज की हम य। छेम wants to be a break पर इंड लॉट है। खाने लॉट धर भफीन ही है के सीस्टींडमनों हुम साय praying और राप्ति है मिला थी है. जो है पेट की जो कैंसर जो हम एक पब्लिक के लिए बूल सकते हैं यह बोल सकते की लिमिनल और एक्ट्रा लुमिनल कहते हैं पूड पाइप से लेके बड़ी आथ की एंड तक इसमें से जितने भी ट्यूमर आएंगे वह हम लिमिनल कहेंगे जैसे फूड पाइप में फूड का कैंसर इस्टोमक में अलिकांसर है स्टोमक का छोटी आंत का कैंसर स्माल इंटर्सटाइन का यहां फिर लारेज इंटर्सटाइन का कैंसरे hun इ VOCUS के बाहर जो इसके बाहर जो जितने भी एट्वमन में और कार गन्ज है जाइछ लीवर है पैंक्रियाऌस है तो यहां बॉ जो फूट पाइप की खाने की नली के कैंसर लेके, स्टॉमक की पेट के कैंसर लेके और बड़ी आथ की कैंसर लेके, मगर अनफॉर्चुनेटली यह देखा गया है कि यह जो कैंसर आते हैं, यह हमारे पास एडवांस स्टेज में आते हैं जबकि इनके सिम्टमस आलरेडी प्रेजन होते हैं पहली, मगर उन्होंने ओवर तकाउंटर मेडिसन ली होती है उन्होंने एग्जाक्ली अपने गैस्ट्रेंट्रोलजिस के पास नहीं गए होते हैं तो मेन जो परफस होता है इन कैंसर के अवीरनेस का वो यह है कि हम इनको अरली स्टेज पर डाइगोज करें क्योंकि अरली स्टेज पर डाइगोज के लिए हैं अगर किसी patient को gastric symptoms है, acidity है, bloating है, fullness है, उसको हम देख रहे हैं, उसके endoscopy करके हम यह देखेंगे, कि यहां उसको family history है gastric cancer की, उसको हमने endoscopy करके देखना है, अगर हम यह देख सकते हैं, इसको chronic gastric तो नहीं है, या इनको early dysplasia तो नहीं हुआ है, तो इन situations में अगर हम cure करेंगे, एच पाइलरी को treat करेंगे, तो यह it is one of the, you know, best intervention in prevention of development of gastric cancer, वैसी बड़ी आंथ का, जिसको colon cancer कहते है, colorectal carcinomas, तो इसमें जो American Gastroenterology Association बोलती है, कि any individual more than 50 years of age, जो भी कोई इंसान है, पत्चास साल से बड़ा, उसको at least एक बड़ी आंथ की यांज करनी चाहे, कैमरा से, एंडास्कोपी कैमरा से, जिसको हम colonoscopy कहते है, वही principle यहां पे भी follow होता है, कि अगर बड़ी आंथ का cancer है, colorectal cancer, वो all of the sudden नहीं आएगा, वहां पे कोई precursor, जिसको polyp कहते है, एक छोटा सा polyp होगा, अगर हम early stage पे वो diagnose कर लेंगे, उसको हम remove करेंगे, तो इसकी colon cancer की, first degree related, father, mother, या बाई में है, बेहन में है, उनको तो हमारे पास उसे पहली आना चाहिए, बैटी गाल ब्लेडर के cancers है, जो हम, गाल ब्लेडर malignancy है, हमारे पास patient आते है, गाल ब्लेडर स्टोन लेके, लेकिन नौर्ट इंडिया में अगर देखा जाए तो गाल ब्लेडर malignancies बहुत ही कामन है, गाल ब्लेडर की cancer में unfortunately survival बहुत कामन है, तो गाल ब्लेडर कैंसर का जो risk है, वो आखी गाल ब्लेडर की stone जो एक सेंटीमेटर से बड़ी है, चाहे वो symptom करे या ना करे, एक सेंटीमेटर से stone बड़ी होगी गाल ब्लेडर में, वो आपको निकालना है गा काम लोगों को होती हैं, लोग अकसर इग्णॉर करते हैं, लोगल केमिस से दवाई लेकर सूचते हैं, वो ठीक हो जाएंगे. तो इतनी महतपुन जानकारी लोगों के साथ साझा करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्री.